के गाइस कैसे आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपको स्वागत करता हूं कॉमर्सी पार्ट शावा में और जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं मैं अभी आपको कराने वाला हूं दिसंबर टर्में एक्जामिनेशन के लिए एक बहुत इंपॉर्टन कोईशन हम लोगों ने लॉंच कर दी हैं हमारे आप पे आप जाकर करके वहां पर इन सारे वीडियो को प्लस जो नोट से हमारे जो कि दिसंबर टर्में एक्जामिनेशन के लिए होंगे वह आप डाउनलोड कर सकते हैं अट वरी नॉमिनल कॉस्ट प्लस जो वीडियो में बनाऊंग इस बारे में हमारा यह टॉपिक होने वाला है तो चलिए फिर देखते हैं तो अ केरफुल स्कूपनी मस्ट वी में बिफोर उसिंग पब्लिस जेटा देटा यूजर शुट बी एक्स्टर पॉशिस इन उसिंग डिटा और यह शुट नाट एक्सेप्ट अट इस फेस वाल् इस बारे में पड़िए उसको बहुत ज़रूरी है जो डिटा और टेटी पब्लिश हो गया है उसको बहुत ही केरफुली उसको स्कूरूट नी करो चेक करो कि उस पर गल्ती तो नहीं है वगरा तो यूजर को जो है और बहुत ज़एदा एक्स्टर पॉशिश होना पड़त बहुत है स्कूर्ड इस्तमाल को लेकरके और सिर्फ उसके फेस वैल्यू को देखकर के आपको इसका इस्तमाल नहीं करना होता बलकि उसमें जो प्रॉब्लम हो सकती है उसका भी आपको ध्यान रखना होता है यह जो डेटा होता है यह रिजन इसमें यह रिजन बताया जा रहा है कि यहां पर बहुत सारे रिजन हो सकते हैं इसके जरीए वहां पर जो है कुछ गल्तियां आपको दिख सकती है बाइस है इंडिविजव डेटा तो लिया है पर उससे फोड़ा सा इन्फुएंस में आकर के डेटा को तयार करा है जो भी प्रिविएस डेटा है तो सेके डेटा का जब भी आप इसके अपमाल करोगे तो आपको देखना होगा कि आपका वो जो डेटा है वो बाइस ना हो जो सेंपल साइज है वो इनडिक्वेट ना हो ऐसा नहीं कि सिर्फ दो लोगों के जरीये है या पूरे 20 लोगों का जो है पर सप्रस्प्शन तयार करने की कोशिश कर रहे हो तो अब 20 लोगों का परस्प्शन आपको तयार करना है तो कम से कम पांच लोग तो होने ही तो सेंपल साइज है वो सही होना चाहिए ना जो देफिनेशन या फिर कंपेशनल एर उसमें किसी तरह करना हो देर्फोर बिफोर उसिंग सच डेटा दफॉलोविंग एस्पेक्ट शुद भी इसलिए जब भी हम इस तरह की डेटा करेंगे जो कि सेकेंडी डिटा होगा तो इन्वेस्टिगेटर मस्ट इंशूर दर डेटा अवेलिबल इस सूटिबल फॉर दर पर्पर्पल्स ओफ इंक्वाईरी ओन हैंड जो भी इन्वेस्टिगेटर होगा उसको यह लाइक इंशौर करना है कि जो डेटा है वो आपके लिए सूटिबल है अगर आपको किसी इसका इसनमाल तो करनी सकते उसी चीज से रिलेटेट डेटा जो होगा उसको आपको स्तमाल करना होगा तो डेटा की सूटिबलिटी है कि नहीं यह आपने चेक करना होता है सबसे पहला पॉंट दूसरा है तसूटिबलिटी अब डेटा may be judged by comparing the nature and scope of investigation अब जो डेटा है वो आपको यह जज़ करना होगा कि जो डेटा आप इस्तमाल कर रहे हो आपके लिए सुटेबल है या नहीं है ठीक है अगला पॉइंट है रिलाइबलिटी ठीक है इस अटमोस्त इंपॉर्टेंस तो डिटर्माइन हाव रिलाइबल इस देटा फ्रम सेकेंडरी सोर्स और हाव कॉ करने privacy विक region यह बहुत एंपॉर्टेंटा यह एकुछ बहुत जादा इंपॉर्टेंटा क्रूर कर रहे हो है। आपटना फूर्ल करना होता है यह ऐलाइबल होिस्ते उसके ऊशाइबलेटी और जामाल कर सकते हो तो अगर अच्छी नहीं होगा बहुत ही जादा पुराना होगा उसका कोई यूजी नहीं होगा अप्सुलीट होगा तो फिर इसको यूज करके कोई फाइदा नहीं है तो जब भी आप reliability को check करोगे तो जो पहला काम आपने करना वो यह करना है कि जिस एजशनी ने उस डेटा को collect करा था आप तो सुखनी डेटा इस्तमाल कर रहे है तो primary data जिस अजशनी ने collect करा था वह agency unbiased हो वह biased ना हो influenced ना हो किसी other party से whether it has a representative sample उसका कोई representative sample है या नहीं है, the data weather has been properly analyzed and so on, तो data है उसको properly analyzed किया गया था, कि महीं किया गया था, वो बहुत जरूरी है, अगर data आपको sugar production के बारे में पूछ रहा है, और आप आप wheat production के बारे में दे दिया, तो वो data आपके लिए reliable नहीं होगा, क्योंकि पूछ आप से कुछ रहा है, बता आप कुछ और रहे हो, तो वो चीजे उन चीजों का जो है आपको ध्यान रखना है कि जो data है वो उसके reliable होना चाहिए, और data, suppose आपको information चाहिए प्रिष्टे 4 साल का, data जो है प्रिष्टे 10 साल का है, प्रिष्टे 10 साल के पहले का है, तो क्या वो data reliable होगा, बिल्कुल नहीं होगा, तो इन चीजों का आपने ध्यान रखना है, अगला point है adequacy, थोड़ा चोटा topic था, यह 5 बाक्स में आप से पूछा जा सकता है, तो इस वेरी important आप इसको देख लीजिए, data from secondary sources may be available, but its scope may be limited, adequacy का मतलब क्या होता है, जो डेटा है, वो adequate आपके पास available है, ऐसा तो नहीं कि वो कम है, क्योंकि कम होगा, तो आपका जो proper overview है, वो आपका बन नहीं पाएगा, तो data adequate होना चाहिए, ठीक है ना, तो data from secondary sources may be available, but its scope may be limited, data जो हो सकता है, आपको secondary sources मिल जाए, लेकिन जो उसका scope है, जो उसका जगह हो सकता है, कि वो कम, छोटा हो, ठीक है ना, क्योंकि जब भी आप छीक्रों को कर रहे ही, कोशिश करते हो, तो आपका एक scope होता है, कि scope नेरा यह चीज़ें जो है apply होंगी, है ना, तो जो secondary data होगा, वो तो भी already पहले use हो चुका है, इसका मतलब उस time पर जो बना था, उस time पर उसका scope छोटा होगा definitely, है ना, साथ साथ चीज़ें पदलती है, बड़ी होती है, है ना, तो यह चीज़ यहां पर बोलने की कोर्शों के जारी है, उसका scope जो हो सकता है, therefore, this may not serve the purpose of investigation, और इसी कारण से हो सकता है, कि जो investigation करके आप चीज़ों को पता लगाना चाहरा है, हो सकता है, कि आपको वहां से पता न time period का, जहां पर आपका जो proper investigation है, वो ठीक तरीके से ना हो पाए, only if the investigator is fully satisfied on all average pension points, he should proceed with the data as a starting point for further analysis, तो जब भी बंदा, जो भी investigator है, जब वो बंदा इस चीज़ को यूस करेगा, तो वो चीज़ों को देखेगा, कि data जो वो suitable है या नहीं, उसके reliability कैसी है, adequacy है या नहीं है, क जो फिल जाकर कि वो चीजों को जो है आगे बढ़ाएगा, further analysis मों secondary data का इस्तेमाल करेगा, और else वो जो है, starting से जो है, चीजों को कर सकता है, जी कि यह उसके उपर depend करता है, so this is the topic that we have discussed today, काफी important topic था, secondary data का use में क्या किन किन precautions को आपने लेना है, and I hope कि आपके वीडियो रहा है, तो भाई, like, comment and share करो, इस course को शेर करो, students को बताओ इस course के बारे में, and buy a very important process for the December term and examination, and काफी valuable होगा, और भी वीडियोस हमें यहापे आपे आइड करने वाले है, so get ready, okay then, so let's meet in our next video, till then, bye-bye, take care.